नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, हमारे देश की सबसे बड़ी डिफेंस की अगर कोई संस्था कही जा सकती है तो वो है DRDO. और DRDO ने क्वांटम कम्युनिकेशन करके दिखाया है दो Labs के बीच में। आज हम इसी को समझेंगे कि इसका फायदा क्या है और ये है क्या। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, डिफेंस रिसर्च और डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने बुधवार को अपनी दो लैब के बीच में एक कम्युनिकेशन के लिए क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का प्रदर्शन करके दिखाया। और दोस्तों, ये बहुत ही मजबूत सिस्टम है जहां पर एन्क्रिप्शन कीज का इस्तेमाल किया जाता है। अब दोस्तों, ये एन्क्रिप्शन क्या होता है? ये एक्चुअल में कोडेड वर्ड की लैंग्वेज होती है, यानी कि किसी भी इंफॉर्मेशन को इस तरह से शेयर किया जाता है कि वह सिक्योर रहती है, कोई भी अनऑथोराइज पर्सन इसको एक्सेस नहीं कर सकता। और दोस्तों, क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के अंदर एन्क्रिप्शन की को क्यूबिट्स के रूप में फाइबर ऑप्टिक केबल के माध्यम से भेजा जाता है। और दोस्तों, क्यूबिट की बात करें तो ये क्वांटम कंप्यूटिंग के अंदर एक बेसिक यूनिट होती है क्वांटम इंफॉर्मेशन के लिए। और क्यूबिट के अंदर एक सिंगल बिट स्टोर होती है, यानी कि दोस्तों डिजिटल इंफॉर्मेशन के अंदर ये सबसे स्मॉलेस्ट पॉसिबल यूनिट होती है। और फंडामेंटल बिल्डिंग ब्लॉक के अंदर अगर हम देखें फ्यूचर क्वांटम कंप्यूटर के अंदर इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाएगा। तो दोस्तों, अब आप इसे आसानी से समझ सकते हैं कि क्लासिकल कंप्यूटिंग के अंदर जैसे हम बिट्स का इस्तेमाल करते हैं, उसी तरह से क्वांटम कंप्यूटिंग के अंदर क्यूबिट्स का इस्तेमाल होता है बेसिक रिसोर्स के लिए। अब दोस्तों, दो Labs के बीच में इस क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है, तो इसका सबसे बड़ा फायदा क्या होगा? मान लीजिए कोई इंफॉर्मेशन एक लैब से दूसरी लैब को भेजी जा रही है और ऐसे में दोस्तों बीच में कोई अवैध रूप से इसको एक्सेस करने की कोशिश करता है, तो उससे क्या होगा कि जो क्यूबिट्स है, जो फोटोन के ऊपर एक कोड के रूप में इंफॉर्मेशन दी गई है, वो डिस्टर्ब हो जाएगी और इससे एक ट्रांसमिशन एरर जनरेट हो जाएगा और ये एरर हाथों हाथ जो इसके वैध यूजर हैं उनको बता देगा और इस तरह से फिर इसका कंट्रोल कर लिया जाएगा। और दोस्तों, डिफेंस और स्ट्रेटेजिक एजेंसीज के लिए सिक्योर कम्युनिकेशन बहुत ही जरूरी है, स्पेशली दोस्तों जब डिस्ट्रीब्यूशन एन्क्रिप्शन कीज के जरिए हो तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट बन जाती है कि क्वांटम बेस्ड जो भी कम्युनिकेशन हो रहा है उसके पास एक बड़ा सॉल्यूशन हो और इस तरह से वह बड़ी आसानी से सिक्योरली अपनी इंफॉर्मेशन शेयर कर सके। और दोस्तों, डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने भी DRDO को बधाई दी है सफलतापूर्वक प्रदर्शन के लिए क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हैदराबाद बेस्ड दो लैब के अंदर करने के लिए। और ये communication defence research and development laboratory और द रिसर्च सेंटर इमारत, इन दोनों Labs के बीच में किया गया था। और दोस्तों, ये quantum communication time bin quantum key distribution scheme का इस्तेमाल करते हुए रियलिस्टिक कंडीशन के अंदर परफॉर्म किया गया था। और इसी दौरान दोस्तों थर्ड पार्टी किस तरह से इसके अंदर इंटरफेयर करती है और किस तरह से पकड़ी जाती है पूरे कम्युनिकेशन के बीच में, इसे भी प्रदर्शित किया गया। और टाइम बिन एनकोडिंग का इस्तेमाल किया जाता है, स्पेशली जो क्यूबिट जो फोटोन के ऊपर रहता है उसे एनकोड करने के लिए, यानी कि उसके अंदर जो इन्फॉर्मेशन छिपी है उसे बाहर लाने के लिए। तो दोस्तों आपको पता होगा कि जब भी किसी लैब से दूसरी लैब के अंदर कोई इन्फॉर्मेशन भेजी जाती है डिफेंस से रिलेटेड, तो वो दोस्तों ऐसा तो है नहीं है कि फाइल के अंदर ही लिख के भेजी जाती हो, ये कंप्यूटर के थ्रू होती है। और ऐसे में दोस्तों चाइना की अगर बात करें तो इसने यूएस की बहुत सी इन्फॉर्मेशन अब हासिल की है गलत तरीके से, और इसी तरह से उसने अपने वेपन सिस्टम बनाए हैं। तो हम आजकल दोस्तों अपने वेपन सिस्टम डेवलप कर रहे हैं, तो हमारी टेक्नोलॉजी कहीं दूसरी तरह ना जाए जैसे अमेरिका के साथ हुआ या फिर अन्य देशों के साथ होता है, तो इसीलिए इस सिस्टम का इस्तेमाल किया जा रहा है और ये बहुत ही सिक्योर है। साथ ही दोस्तों जब भी किसी प्रोजेक्ट के ऊपर काम होता है तो इसके अंदर बहुत सी लैब्स, बहुत सी संस्थाएं, कंपनियां जुड़ी होती हैं, तो इस तरह का सिक्योर कम्युनिकेशन बहुत ही ज़रूरी है और ये DRDO ने बड़ी सफलता हासिल की है। धन्यवाद, जय हिंद।